तो इंडिया में एनिमे की क्या हालत है ये तो आपको पता ही है। मैंने मेरे हर वीडियो की शुरुआत में इसके बारे में एक से दो बार तो बात किया ही है, तो इसलिए मैं फिर से नहीं दोहराने वाला। इसके बारे में जानते हुए भी कुछ बंदे ने हर बार मुझसे आके anime in India, anime in Hindi dubbed के बारे में पूछा है। तो रिसेंटली एक बंदे ने आके मुझे comment किया कि इंडिया में बहुत जल्द एक official एनिमे प्लेटफॉर्म आने वाला है जहां से हम सब और डब के साथ साथ हिंदी में भी एनिमे देख सकते हैं, मतलब देख पाएंगे। तो इस comment को देखने के बाद मुझे बहुत ही अजीब लगा और उसके बाद मैंने इस पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म के ऊपर थोड़ा बहुत छानबीन किया और उसके बाद मुझे कुछ चीज़ पता चला। तो चलिए शुरुआत से जानते हैं आखिर बात क्या है। तो पहले बात करते हैं animelog के बारे में। तो animelog ने कुछ दिन पहले एक कम्युनिटी पोस्ट किया था जहां पर उन्होंने बताया था कि एनिमे अब धीरे धीरे इस चैनल पर आना शुरू हो जाएगा और ये सब कंटेंट्स कौन सी कंट्री में अवेलेबल होगा वो भी नीचे लिखा था। तो यहाँ पर इंडियन फ्लैग को देखकर कुछ लोगों ने गलत अंदाज़ा लगाया कि anime इंडिया में आएगा, बस इतना ही नहीं हिंदी डब के साथ आएगा। तो ये सोच बिल्कुल नेचुरल है क्योंकि जो लोग एनिमे कम्युनिटीज़ में नहीं है उनको इस बारे में जानकारी नहीं है। तो बस ये जान लीजिए कि यहाँ पर इंडिया के साथ साथ बाकी जो कंट्रीज़ है वहाँ पर बस इंग्लिश सब में एनिमे अवेलेबल होगा, इंग्लिश डब में या कोई भी लैंग्वेज में नहीं आएगा। इसके बारे में मैंने बहुत सारे वीडियोस बनाए थे कुछ महीने पहले, मतलब अगर आप उन वीडियोस को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि जापानीज एनिमे इंडस्ट्रीज के साथ क्रंची रोल और फनीमेशन का एक प्रॉब्लम है, इसी वजह से animelog चैनल को बनाया गया है। तो ये था animelog की बात। लेकिन इसके बाद भी एक और प्लेटफॉर्म को लेकर बातें हो रहा है और वो प्लेटफॉर्म है एनिमे टीवी, यानी कि एनिमे आई टीवी। मतलब मुझे लगता है कि इन्होंने anime india को शॉर्ट करके एनिमे आई टीवी बनाया है। मुझे ये पता नहीं ये official है या अनऑफिशियल, लेकिन कोई भी सोशल मीडिया अकाउंट्स में इनका टिक नहीं है, जिसका मतलब ये प्राइमरीली अनऑफिशियल ही है, जो कि मुझे लगता है। लेकिन कुछ लोगों को लगता है ये official है और ये हिंदी डब में एनिमे लाएंगे। तो सच कहे तो गाइज हमारे टीम का भी एक ऐसा ही एक वेबसाइट था और सिर्फ वेबसाइट ही नहीं, हमारा एक ऐप भी था। आपको शायद ऐप का नाम पता होगा क्योंकि मैं बहुत एडवर्टाइजिंग करता रहता था। ऐप का नाम था एनिमे डाउन। तो हमारा एक ऐप भी था और एक वेबसाइट भी था। तो इसका मतलब क्या हम भी official थे? नहीं, हम टॉरेंटिंग करके एनिमे अवेलेबल करते थे। तो उस वक्त एक ऐसा हालत था कि हमें लग रहा था कि इंडिया में हर एक एनिमे साइट्स बैन होने वाला है, तो इसलिए हमने एक फ्री में ऐप बनाया जहाँ से ऑडियंस फ्री में एनिमे इंजॉय कर सके। लेकिन हमारा ये प्लान सफल नहीं हुआ। मतलब ऐप लॉन्च करने के दो तीन हफ्ते बाद ही हमारा ऐप हैक हो गया। फिर शुरू हुआ सर्वर प्रॉब्लम, जितने भी एनिमे डालते थे सारे अचानक जाके डिलीट हो जाते थे। स्टोरेज प्रॉब्लम, उसके बाद सर्वर इश्यूज, ऐसे होता रहता था। उसके बाद एक दिन जाके देखा कि पूरा ऐप का लग गया है, मतलब काम का तो कुछ हुआ नहीं, लेकिन आखिर में जाके पूरा पैसा बर्बाद हो गया। उसके बाद हमने ऐप बंद कर दिया। अभी शायद प्ले स्टोर में कहीं लटक रहा होगा।
तो मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये जो एनिमे आई टीवी है ये भी बेशक कोई official प्लेटफॉर्म नहीं है। मतलब मैंने इतना कुछ बताया इसलिए कि मुझे थोड़ा बहुत अंदाज़ा है कि एक ऐप या वेबसाइट कैसे चलता है, इसलिए मुझे नहीं लगता कि ये official है। हो सकता है बंदे ने हमारे टीम ने जो इरादा लिया था वैसा ही एक इरादा लिया है। मतलब official अनऑफिशियल का पता नहीं, लेकिन हिंदी डब में नहीं आने वाला। मतलब नेटफ्लिक्स जैसा एक ऐप पहले से ही है जहाँ पर हम एनिमे को बहुत सपोर्ट करते हैं, उसके बावजूद भी नेटफ्लिक्स anime hindi में नहीं लाते, तो फिर कैसे बताओ एक third party website anime hindi में लाएगा? मैं पूरी तरह से कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन मुझे जो लगता है मैंने वो आपको कह दिया। और अगर anime hindi में आए भी तो बड़े-बड़े नेटवर्क में आएंगे और आपको पता भी चल जाएगा। इसलिए ज़्यादा मत सोचिए, इस चैनल में हर वीक नए नए वीडियोस आते हैं, वो देखिए। तो गाइस आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आगे एक नए वीडियो के साथ।